पब्लिक टीवी आपकी आवाद पब्लिक का कहना है कि उसके परिवार को जान से मारने की धंकियां आरोपियों के द्वारत दी जा रही है और जवरन फैसले का दवाब बनाया जा रहा है पिडित ने टी आई जी मुरदबाद को पत्र सौंपते हुए प्रांतना पत्र में जाच को इस्थानांत्रित करने की मा मेरे नाम डोक्टर चांद खान है मेरी पत्नी से और मुझ से मेरे पार्टनर ने पिलोड दिलाने के नाम पर 15-16 लाक रुपे ले लिए हम उनके उनसे हमने कहा कि हमारे पैसा बाफस कर दो दो तिन वार मिटिंग हुई पंचायत हुई लेकिन नहीं नहीं ती हम उनके घर प दो पर यह को संद्व हजार 24 बंद करके मारा मेरा बेटे ने 112 नंबर पर डायल करके पुलिस बला लिए मेरे बेटे ने हमने लिखित में दिया लिखित में देने के बावदूद हम 14 दिन तक लगतार थाने की पैरोकारी करते रहे ना मेडिकल हुआ हमारी पतिनी की हड़ी में बाल आ गिया है पेटी बंदरी है टीम्यों से इलाज चला है दो फिर उसके बाद 15 दिन बाद हमारी एफ हैर कायम हो भी फिर एफ हैर कायम होने के बाद 161 का बयान हुआ दस दिन के बाद फिर एक महिने के बाद देड़ महिने के बाद 64 कराया दो महिने के बाद मेडिकल कराया आयो चोकी पिरवारी एकवान पूर रिपोर्टिंग चोकी पिरवारी मेगरा सिंग जो है उन्होंने दो महिने बाद और अगर हम फोन करते थे तो कहते थे मेरे पर 336 मुकदमे हैं ऐसे जाने कितना हम है तुमारे जैसे और उनके जो सहायक थे उन्होंने बीपक्सी पार्टी से मेरे सामने 1.5 लाक रुपे लिए एक तो उनमें से जेल चले गए 5000 के उसमें एक वहाँ पर ही मुझूद है और मेर तय सारा केस नल बटकर करके ना वोलिया ना मेरे स्टेटमेंट लिया न मेरे बेटे का स्राइब लिया और चार्सी ठलके करांगे दरोगा मेगَरास सिंह चोक की पिरभारी अगवानपूर थाना सीवील लाइन से के उन्हें ग्रफतार करो ति दो नही कर रहे तो उन्होंने कहा कि ठीक है सर लेकिन आज तक हमें नहीं बुलाए गया ना हमें कभी साइन हुए ना हमारे कहीं बयान हुए हम कप्तान साफ के पास गए उनके पास आने के बाद उन्होंने चार सीट लगा दी हलकी करके कम धराओं में हम आज डियाई जी साहब मानिय मुराद जी डियाई जी मुरादवाद के पास आये तो डियाई जी साहब ने हमारी जो सत्य चतनते हमने अपनी सारी बाते डाइजी साब के सामने रखी मानने है डाइजी साहब ने सारी बाते सुनकर सुरू सर लेके अब तक उन्होंने हमारी जाज जो है टांसफर कर दी एसपी क्राइम सिरी सुहास गंगवार जी को क्या कहा डियाई जी साब ने बहुत अच्छी तरीके से रेस्पोंस दिया और मतलब उन्होंने हर पहलू पर बात की मुकदमे के और भो सो समझ कर उन्होंने कहा कि गिरफतारी भी होगी दबंग आदमी है मैंने कहा साब उन्हों बीश्यों मुकदमे हैं यह रही उनकी सबकी कोपी है और मेरे पर सबकू सबूत है बोले अरेश्ट होंगे गिरफतार होंगे वह और मैं आप बेफिकर रही है कि निश्चिंत रहिए और मैं आपकी जाच SP क्राइम को सूपता हूं और आप उनसे मिल लेना और आप परेशान बिल्गुल मत वह यह उन्हों पूरा आस्वासन दिया और बहुत अच्छे से बात की और सभी पहलू अब मुकदमे के मेरे बात की बोले कि यहां दरोगाजी कि ने गल्दियां की हैं तो चलो कोई बात नहीं आपको डॉक्ट साहब वहां पहुंचो और मैं आपकी पतनी का भी और आपके भी सबके स्टेल्मन लिया जाएगा और आप वहां पहुंचो आपका निश्टारन होका गिरफतार होंगे आपको नियाई मिले संतुस्थ हैं जी में डियाईजी साब से बहुत संतुस्थ उम्मीद है आप नियाई मिलेगा जारूर मिलेगा